नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मणिपुर के कांगपोकपी जिले में कांगचुप चिंगखोक गांव के पास मंगलवार को एक चेक पॉइंट पर मैतेई लोगों की भीड़ ने एक वाहन रोककर उसमें सवार चार कुकी लोगों को अगवा कर लिया। इनमें से तीन लोग एक सैनिक के परिवार के हैं। इनमें सैनिक की मां भी शामिल है। जैसे ही लोगों के अगवा होने की खबर फैली, कुछ कुकी लोग हाथों में हथियार लिए घटना स्थल पर पहुंचे और कांगचुप की तरफ फायरिंग शुरू कर दी। इस फायरिंग में दो पुलिसकर्मियों और एक महिला समेत नौ लोग घायल हो गए। घायलों को इम्फाल के अस्पताल में भर्ती कराया गया है। सेना के सूत्रों के मुताबिक वाहन में एक पैंसठ साल के बुजुर्ग भी सवार थे, जिन्हें मौके पर मौजूद सुरक्षा बलों ने अगवा होने से बचा लिया। उनकी पहचान मंगलुन हाउकिप के नाम से हुई है। उन्हें कई गंभीर चोटें आई थी, जिसके चलते उन्हें नागालैंड के दीमापुर में एक अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मंगलवार रात तक पुलिस उनकी लोकेशन का पता नहीं लगा पाई है। उनको रेस्क्यू करने की कोशिश की जा रही है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।